एक छोटी सी चीज कई बार एक बड़ा सा इशारा करती है जियां? छोटी सी चीज एक छोटी सी चीज से एक बड़े मर्डर का पता चल जाता है मगर इसमें इस वाले केस में कुछ भी पता निये था बस एक फूली हुई सी लाश मिली देखे ही बता चल जाता काफी दिन से पानी में डूबी हुई है अच्छा लाश देखके डॉक्टर सालूं के काफी कुछ बता देते मगर इस बार वो भी चक्मक आ गए समझ में नहीं आ कि करें तो करें क्या इस फूली हुई लाश का बार में पता चला कि वो आदमी कहां काम करता है तब ऐसा लगा कि ये केस आगे बढ़ने की बजाए शाद यहीं पर रुख जाएगा क्योंकि जिस आदमी का नाम इसमें सामने आया वो इतना बड़ा और इतना मशूर आदमी था कि दस पार सोचना पड़ा किसे पकड़ा जाए कि नहीं फिर सोचा के देखा जाएगा पूछे तो सही कानी क्या है अब तक वो आदमी कायब हो गया हम भी भागे उसके पीछे पीजा बुर्दक और आपको विश्वास नहीं होगा वहां पे क्या हुआ वो आदमी तो मिला नि मिली तो सिर्फ उसके खून की कुछ बूंदे जया खून की सिर्फ कुछ बूंदे मिली तो सिर्फ Al pजड कि अजुर्दक प्रूंदी बापा, आप यहाँ हैं और मैं आपको सारे घर में दुन रहा थ। बापा, आपने इस पेंटिंग कुछ ऐसी बनाई है कि जूब इसे एक बार देखेगा न, इसके तरफ खीचा चलाएगा और आपको पता है पापा, इस पेंटिंग के आपको लाख रुपे मिल सकते हैं आपने फिर से वो जादू कर दिया जो आप एले किया करते थे थेंटू नचरी करते आपको लग्यार और अंटू मैं उठा देता हुआ क्या हुआ क्या हुआ नहीं वो इसनी अच्छी पेंटिंग है कि मैं अपने आपको रोकी नहीं पाई इसे देखर विश्वाहसे नहीं हुआ और गल्ती से मेरे मूझ से नहीं निकल गया वैसे रविंदर जी आपकी हार पेंटिंग में कोई नहीं बात होती है क्यो रविंदर जी राहूल रविंदर जी को पेंटिंग को निकले अकेले छोड़ देना चाहिए चले है ठीक है आई पापा, सी यह सर इस मास्क के अंदर थोड़ा सा यूडिकुलम और डालोगे तो ही इसकी बद्मुक कम होगी सर थोड़ी देर बात मैं बेहोष हो जाऊँगा वो इस्टील की देबल पढ़ी है माँ आजाकर के बेहोष हो जाऊँगा आपको मजा चुद रही है यहां लेने कि डेने पढ़ ले हैं शर तो बाहर चले जाओ ना, किसी ने कहा है यहां पर पढ़ हरेने के लिए ठीक है चला जाता हूँ वापस लुए आउंगा, चला जाता हूँ हम् यह मार हो अच्छ हम बहुत खराब है भाई है आगे मत आओ कुछ हो जाएगा ठीक है आई गयो तो यह लो यह मास पहन लो नहीं तो सुगो फिर आराम सुगो क्या था मास पहन ले नगर यह भाई साम मानने वो तेयार नहीं तो सरंक है बोरी काफी फुली हुई है आवस इसकी मौत चार दिन पहले हुई है चार दिन पहले हुँ शरीम ने पानी बर गया और यह मरा किसे है दया इसकी छाती पर मतलब दिल के पास किसी चीज से वार किया देखो मैं एक चीज दिखाता हूँ है सामने के पता चल सकता किस चीज से मारा है इसकी वही तो मैं दिखाने के लिए जा रहा हूँ है ऐसा हतियार मैंने आज तक नहीं देखा बस यह देखा यह यह इस तो तरह से दिखने वाले हतियार से मारा हूँ है एस तो अजीब किसम का चाकू दिखता है यह यह तो अजीब है एक और चीज एजो अजीब है देखो यह देखो इसके घाव पे संग मुझे ही है हरा पेंट मिला यह पेंट चाकू में लगा थिखा तो एसा ही हुँ शायद ये ये चाकू पेंट करने के काम आता होगा? मतलब हमारा अप्पुनी कोई पेंटर या आर्टिस्ट है? वो सकता है. इस तरह का चाकू कहा मिलेगा? और कहा मिलेगा? स्टेशनरी की दुकान का? सर बिल्कुल सही पहचाना आप लोगों ने. ये चाकू पेंटिंग करने के काम में आता है. चित्रकार लोग इसका इस्तिमाल एक कलर को दूसरे कलर में मिक्स करने के लिए करते हैं. तुम ये बताव कि तुम इस तरह के चाकू बेशते हैं? हाँ सर, बहार से मंगवा कर बेशता है. मतलब काफी महेंगा होगा? हाँ सर, ये महेंगा होता इसे सिर्फ बड़े आर्टिस्ट खरीच सकते हैं. अच्छा ऐसे कौन-कौन से पेंटर्स हैं जो इस तरह के चाकू खरीच सकते हैं? वो तो मैं नहीं जानता लेकिन प्रणव जी हैं, जिनका बड़ा नाम है और बड़े-बड़े आर्टिस्ट उनके पास आकर अपनी पेंटिंग्स बेचते हैं. उनका एड्रेस तो होगा ना आपके पास? प्रणव, ये देखो, अब तुम तो आर्ट और पेंटिंग में एक्सपर्ट हो, क्या बता सकते हैं, ये किस सरेगी नाइक है? सर, ये कोई मामूली चाकू नहीं है, और ये सिर्फ नाम के लिए ही चाकू है, इसे सब बड़े-बड़े पेंटर्स इस्तिमाल करते हैं, लेकिन सर, बात क्या है? बात ही है कि एक खून हो गया है, और खून ऐसे ही चाकू से किया गया है, तो हमें लगता है कि शायद ये खून किसी- प्रड़ो, हम ये कहना चाहते हैं कि क्या तुम किसी ऐसे पीण्टर को जांते हो हमारे शयह। ने ? जिसके बारे में हम ये कह सकी, you know, you know what I mean, पतलब. सर, दुनिया का सबसे मश्हूर चितरकार, वैंगो, बिचारा दिमागी हालत से परिशान रहता थे. कभी-कभी तो उसे थोड़े दिनों के लिए, S.L.M. में भी रखना पड़ा, लेकिन वो कोई उनी-उनी नहीं थे. करोणों रुपए की एक-एक पेंटिंग है, सर. वाखे, कमाल के पेंटिंग. विचारा इतना बड़ा पेंटर, वगर दिमाग की बिमारी से परिशान. सर, एक बार तो उसने अपना कान काट के ही दी दिया था. सर, हम भी इस धंदे में ही हैं, और सारे आर्टिस्टों की पेंटिंग मैं बेशता हूँ. सबसे अच्छे रिष्टे हैं, पर बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन एक आर्टिस्ट है जिनके बारे में मैंने सुना है. ये देखी, सर. कितना वॉलनस भरावा इस पेंटिंग में, कितनी नफरत है. कुछ हो जाता है उन्हें? हाँ, सर. कभी-कभी हो जाता है उन्हें कुछ. किसकी? किसकी पेंटिंग है ये? रवेंद्र जी, सर. बड़े पेंटर हैं. यही उन्हें बीज बीच में कभी कुछ हो जाता है, तो इस तहां कि पेंटिंग मनाते हैं इसे ही और भी कोई पेंटर से? नहीं सर, बस यही है रविंदर जी जी सर रविंदर जी चलो रविंदर जी से मिलते हैं बलवन केचू या केचू, पेंटिंग नम्बर 36, आर्टिस्ट केके बेरान. एक्स्कूज मी? येस, क्या बात है? मैं इसे भी प्रजु मन, C.I.D. से. C.I.D.? ये, रभींदर जी कहीं दिखाईनी दे रहे हैं? जी, वो तो बिजापूर गये हैं. बिजापूर? किसलिए? बिजनस की काम के लिए गये हैं. और कौन कोन है यहांपर? रभींदर जी का बेटा राहूल और उनका बिजनस पार्टनर याश. मगर वो लोग भी नहीं है यहांपर. यह रभींदर जी की पत्नी है? जी. आप कोन है? मैं उनकी सेकरेटरी हूँ. मैं यहांपर सारा काम देखती हूँ. अच्छा, रभींदर जी तो बहुत जाने माने पेंटर हैं. जी हां. उन्हें हर कोई जानता है. तो पिंटिंग करते समय वो यह वाला चाह को इस्तमाल करते हैं. एक मिनिट. यह क्या है? यह तो एक्दम वैसा है? सर, आप तो की पूछता आज क्यों कर रहे हैं? यह खून हो गया है. खून? आप जड़ा यह देखें. इस आदमी को पैचानती हैं? नई. इसका तो पुरा चेरा बदल चुका है. ठीक से देखें. पैचानती हैं? यह पुस्से नहीं होगा. शाम. शाम शाहत कोशिश कर ले. इस आना? शाम जड़ा यह फोटो देखो. अचानतो इस आदमी को? यह तो मानव जैसा दिख रहा है. देखना, इसकी नाग के नीचे तिल भी है. यह मानव कौन? मानव. मानव यहाँ का मानेजर है. मागर वो पिछले चार दिनों से यहाँ पे आई नहीं रहा है. चार दिन से आ नहीं रहा है? और आप लोगों ने कंपेंड वगारा नहीं लिख वाई? नहीं. हमने पॉली स्टेशन में रिपोर्ट लिख वाई है. ये. रविंदर जी का बर्ताओं कैसे था मानव के साथ? ठीकी था. तुम को छुपा रही हो. रविंदर जी थोड़ी से संकीत है. अगर वो किसी कखोन नहीं कर साथे. वो तो पता चली जाएगा. सिर्व इतना बताओ. ये मानव बैठता कहाँ था. तो. यहाँ बैठता था मानव. सारा सामान बैठ करके रखा हुआ है. लगता कहीं भागने के तारी में था. इस्क्यूज मी? मीना ने मुझे अभी बताया के मानव का खून होगे? आप को ने? सर मैं रविंदर जी का बेटा राहुल. राहुल तुम्हें अंदाज आई ये मानव वा यहां से छोड़ के क्यो जाने वाला था? मुझे नहीं मालू से. अजया आप कुछ बता सकते हैं कि मानव का खून के हुआ होगा? पिछले कुछ दिनों से मानव बहुत परिशान सर ने लगा था. परिशान था? क्यों? अब पता नहीं है, ऐसे ही है देखो, सब कुछ सासा जो गंदो, खून का मामला आई नहीं तो फाज जाओगे तो बात यह है सर किसी बात को लेकर मानव और पापा के बीश में जगडा हो गया था. किस बात को लेकर जगडा हो था? मुझे यह तो मालूम नहीं, लेकन उसके बाद मारों नहीं आफिस आना बिल्गुल कम कर दिया था. शाद वो नोकरी छोड़के जा रहा हो? अबे तुमारे अमिदाओजी से बात काना बहुत ज़रूरी है, जर फोन लगाओ. मैंने ने कॉंटेक करने कोशिश कीती सर, पर उनका मोबाइल पॉन स्विष्ट ओफार है. स्विष्ट ओफार है? रविंदोऑजी, बिजापूर के आना, वाक आए टुरूरू. हाँ बबा, आजाओंगा, आओंगा नो! देखो, अभी में बीजापूर में हो, अभी में बीजापूर में हो, अभी उड़ क्या, सुनो तो, सुनो, हलो, हलो, यहाँ बीवी मुझा फोल पे डाट रही है, और तुम हसे जा रहा हो, यह साब लोग अंदर गए हैं, ना जाने को बाहर आएंगे, मैं तो मर गया पूछे लिए मैं पूछे मैं पूछे अस्कामरे पे तो, सुनो भूह कोने हैं, अपलोग कोछी लिए हैं अपलोग कुछ लिए या है, याय जी एक मिनट नम्र साइबन। आए, जा पोलोगों बाला उखुरेका है कोई फोन नी उठा रहा है? फोन नहीं उठा रहा है? अवेंदर जी अवे तो अवे ना? हाँ, वे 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 ने चाहिए कंडरे की चावी तो यहां नहीं है? यह नहीं, जाके तेगे नहीं जाके तेगे कल शाम से पापा कमरे में नहीं है होटे में मालूमी नहीं है? सर, मैं कल शाम को ड्यूडी पर नहीं थी आपने थी तो फिल कोई और होगा बलाओ सर्थ जी सर् तो यह वो आत्मी इसने कल शाम रविंदर जी पो होटल से बार जाते हुए देख तो कहां गया हूँ? ओटिल के असपास कोई जगह है? सर्यां पास में एक जंगल है शैद रविंदर जी वहां गए होंगे? अभी जी अब जब जंगल में घूमने निकलता है तो वह ऐसी जगे ढूमते है जहां पर कोई रास्ता आप तो रविंदर जी अचानक जंगल में घूमने आएंगे है कुछ अजीब लगा है हाँ कोई बात भूंदे रविंदर जी को अच्छी तारफ से तुम लोग उस तरफ जा प्रेटिक्स प्रेटिक इस तरफ जाना तो राहूल कि अजीब लगा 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 कर दो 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 फिए अजय कर भी यह उड़िए टार हाए भी आगार आगार अजय मेलें इसे खूल नगार अजय कर दो यहाँ है पर यहाँ प्तो पर भी खूल जो यह तर्द कर दो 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 आखा है पापा अपने एपा इस पर पूल लगा है क्या होल गया लगा पापा कुछ अब जए अब जी तो गड़ी दिखा और यह गड़ी यह किसकी हो सकते कुछ जानते हो यह श्री यह कि घड़ी है यह किशby की और पापा कि पार्टनर क्या वो भी तुम्हारे डेली के आप यहा है जिष तो गॉओमें? खुओमी? अगर जिष गॉओमें हैं तो फिर इसकी खड़ी है? रवेंद्र की लाश अगर मिल जाती तो पता चल जाता ना कि हुआ क्या है मामला बड़ा अजीव है किसीने रविंद्र का खुान करनी की कुशिश की मगर उसकी लाश को गायब कर दिया अब हमें ये मालूम नहीं कि रविंदर की मौत हुई है या नहीं सर यश के बारी में थोड़ा थोड़ा पता लगने लगा है मैं तुमें बाद में फोन करता हूँ उसकी कार कर रात कोई शेहर में गुसी है सर अच्छा ये तुमें कैसे बता चलते है सर शेहर के बाद थो चेक ना का है वहाँ फोन कर के पूछा उसके कार का नंमर लिखावा है अर तो उसके घर में घुस्कर ही उसे पकड़ लेते सर घर पहुचता तो पकड़ दे ना घर में नहीं है औफिस में नहीं है अपने दोस्तों के या नहीं है, एकदम अंडर्ग्राउंड हो गया है, सर। अगर उस शेहर में आया है, और अंडर्ग्राउंड हुआ है, इसका मत्तबए कुछ तो गढ़ड है। सर। उसकी घड़ी का विजापूर में मिलना इस बात का सुबूत है। या अभीजी तो हो सकता कि किसने उसके घड़ी ले जाकर के महां बिजापूर में डाल दी। क्योंकि देखो, हमें पक्का मालूम नहीं है कि यश बिजापूर गया है भी या नहीं। सर वो वहाँ पे गया था और उसी होटल में ठहरा था जहां पे रविंदर जी ठहरे हुए थे। क्या। आ सर नाम बदल के ठहरा हुआ थे। आफिस में बोलके कि गवा जा रहा है मीटिंग में। मीटिंग में तो पहुचा नहीं। सीधा बीजापूर बहुँच किया। यह शिर घडियां में महां मिलती है। धड़ी पर खून लगा हुआ। रविंद्र कायव है। ना उसकी लाश मिलती है। ना उसकी एक बारे में कुछ पता है। और हमें, यह भी मालूम नहीं, कि वह जो खून मिला है। वह रविंद्र का है? या नहीं? सर, वह खून रविंद्र का ही है, सर। राहूल का DNA मैच हो गया है, उस खून से। ज़सका मतलब है अटाद का रविंद्र पे ही होआ है। अब सब साफ हो गया सर, इस यश नहीं या तो रविंदर जी को किट्नैप कर लिया है, यह फिर मार के कहीं फेग दिया अब रेडिक्स, सर, यश का पता चल गया सर, गोड़, वेरी गोड़, पता चल गया, कहा पर है वो, सर, वो जहां पर छुपके बेठा है, उस जगे का पता चल गया सर, प्रेडिक्स मैं तुम्हारे पीछे ही खड़ाओं, मैं देख साकत हूं सर आपको, सर, दरसल बात यह है कि मैं जैसी बिरो में घुस रहा था, मुझे मेरे इंफॉर्मर का फोन आया सर, मुझे से रहा नहीं गया सर, इसलिए मैंने जल्दी से आपको फोन कर गया, प्रेडिक्स मैं ने तुम्हें पूछा यश कापर है, सर, वो आपने फारमाउस पे छुपके पारमाउस मैं, लेट्स गो, जी आप लो कौन? अम लोग C.I.D. से हैं, जजी गर में है, वो तो बाहर गया है, अच्छा, जब गया है, वो तो मालूम नहीं, शूट माद बलो, बस इतना मालूम हाई कि वो बाहर गया है, चलो हम कुरी देख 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 अच्छा, वो बाहर जाए है, आप लोग उसे चले आ रहे हैं, तो यहां है यहां है यहां है, यहां है यहां, अरे, आप कौन है? मैं, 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 म अजी बताये, विजापुर क्यों गय थे आप, विजापुर, ये कॉंसी जागा है, अरे, कौंसी जिगे, पेड़ी, दिखा अजरे इने, मैं तो खुद गौवा से आया अजी अगर तुम गौवा में थे, तो तुम्हारी ये घड़ी, विजापुर में क्या कर दें, ये कहां है, समझे, विजापुर, वो होटेल, गलत नाम, जंगल में सेर, और ये वाल, सब कुछ पता चल पूर, अब अच्छा ये होगा कि आप अपने मूझ से सब कुछ अच्छत बता दें, क्या हुआ था विजापुर में, समझे, बहात ऐसे है कि वो अलजी जीने कहा कि सुरो च कुछ लगा है, कहा? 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 कहा है? क्या हुआ ऐसे? कुछ ने कि एक्टिंग कर रहा है, बात में पूछना पढ़े का स्कूल कॉलेज में कभी नटएक में काम करता था कि है? वोई, वो, उठो, अले? नौसर, डेट. अबजी, यार हमें इतनी जोर से चिलाना नी चाहिए था मैं में कुछ जादा ही जोश में आ गया था. अबजी, तो लोगों के हिस्ट्री जोग्रफिस अब बाहर आ जाती है. हाँ, मगर यह तो बिना बोले है मर गया. सरुखे, यह चिल्ला में से मर गया क्या? Boss, अगर ऐसा होता, तो लैप में हर रोज एकने एक लाश जरूर आ जाती है. Doc, साब कहीं है, हाट अटेक से तो नहीं मर गया है? क्या नहीं सकता हूँ, ऐसा लगता है के… यह देखो, इसका मूँ अंदर से एक दम नीला पड़ गया है. Boss, मुझे लगता है किसी ने इसे जहर से माल गया है. जहर से? मगर ऐसे कैसे हो सकता है? सर यह आदमी तो हमारे सामने बिल्कु ठीक था था. शायद पहले से जहर इसकी बॉड़ी में होगा. जब वह इसके खर गय थे तो यह अंदर लेटा हुआ था, बेड़ पर. आशर. मगर पसीना पसीना हुआ था. इसका मतलब जहर का असर शुरू हो गया था. पहले मानो, रविंदर जी और अभी है यह इश. ECB प्रद्युमन यह. क्या? तर अब फिर से बोलो. तुम सच कह रहा हूँ. जठीक है, हम आते हैं. दो ही खून हुए है. मानो और यह यश. अरे तो पेर रविंदर जी? रविंदर वापस आया है. क्या? रविंदर जिन्दा है? आप लोग यहां? हारो, तुमारे पिताजी से बात करनी है. पापा की हलते सब बहुत कराव है. हाँ, हमें पता है. लेकिन उनसे बात करना बहुत ज़रूरी है. बात बात में भी हो सकती है, सर. बात में बात नहीं हो सकती रहो. तब तक बहुत देर हो जाएगी. बस हमें इतना पता लगा रहा है कि वो उस वक्त थे कहा. चलो जो. हरे, सर, डॉक्टर नहीं आराम करने हो रहा है, सर. रविंद्र जी. कैसे हैं आप? आप वो… हम लोग CIDC हैं. आपकी तवियत के बारे में पूछने आएं. अब आप देखी रहे हैं क्या हालत हो रही है? हाँ. जिसने भी ये किया है, बहुत बुरा हाल किया है. आपको कुछ याद है? क्या हुआ था जंगल में? कुछ पता नहीं. वो… पापा, तकलीफ मत कीजिए. डॉक्टर नहीं आराम करने के लिए का है. अरे, ये बता रहे हैं न? इनके साथ क्या हुआ था जंगल में? हाँ? किसने मा रहे हैं नहीं? आप लोग समझने की कोशिश क्यो नहीं कर रहे हैं. ये सब बातें बाद में भी हो सकते हैं. वो… बहुत अच्छे लोग थे. वो… कौन अच्छे लोग थे? वो… वो किसान… किसान और उसकी बीवी… तुनों… बहुत अच्छे थे. उनों ने मुझे जंगल में पड़ा देखा और वो… उठाला है और मेरी. देखभाल की. रविंद्र जी, जब आप जंगल में सहर करने निकले थे, तब आपके साथ कौन था? वो… येश. येश? वो वहाँ पहले सही था? कौन? येश? आपने येश को देखा था ना मापे? वेश को भब सहा है. सने मारा आपको? वोई ना कुछ को था आपको बेच्टाना, कौन? येश? वहाँ वह और था. वहाँ और था? वोई बाना आप आपको? येश? किसी येशए ने? नहीं, बेहोश होने से पहले मैंने देखा उसे. ठाक होनो, उसका चेरा देखा, देखा. क्या हो अरविदर जी? इस मादा. बाबा, मैं राहुल, आपका बेटा, यही है, यही है. इस सेवा के मैंने बाबा के. और उनोने कुछ यह सिला दिये, मैं तो बस इसना चाहता थ। कि वो एक तो बाब प्यार से बात कर, बस इसना ही चाहता. तुम्हारा इनाम क्यू लिया? तुम्ने कुछ तो किया ही होगा ना? मैं क्यू कुछ करने लगा? मैं बेटा हूनका. यह तो रविंदर जी को भी मालूम है. तुम्हारी तुम्हारी तरफ उगली की उठाए उनोंने? पता नहीं पापा की दिवाग में उस वक्या चल रहा थ। पर वो मेरे बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकते. उस नाथ तुम का थे? मैं, मैं उस रात को अपने घर में बैठा हुआ थे. खर में बैठे हुए थे? अच्छा? फिर? फिर फिर मैं बस ऐसे ही इधर उधर. इधर उधर? इधर उधर क्या है? मतलब मैं अपनी कार में बैठकर यूही घूमने निकल गया. कितनी दूर गया? बस आसपस. आसपस का क्या मतलब है? कर में पैठकर कोई आसपस घुमनने करता है. कहां गयते? मैं बताता हो कहां गए थे तुम बीजापुर गयते? बीजापुर! बीजापुर नेरा एकिभ माई आईगे practicing का उज़ गया? बीजापुर गय थे वहाँ जाके रविंदर जी पर अटक कर आया और उसके बाद चुपके से वापस आ गए, है ना? रविंदर जी ने हमें ये भी बताया कि तुम उन्हें धंकी पर एसमेस भेज देते हैं, क्यों? देखिए मुझे नहीं पता कि पापा ने ऐसा क्यों का, पर मैंने उन्हें कभी कोई समस नहीं की. मकलब, वजुद बोल ले, है? पैसों के लिए अजकल बेटे क्या क्या करते हैं? देखिए, मुझे अपने पापा के पैसे से कोई लेना देना नहीं है. आप लोग अजर मेरा यकीन ना हो तो मेरे पापा के वकील है, आप उनसे पूछ सकते हैं. सर, रविंद्र जी ने मुझे एक दिन बुलाया और कहा कि आज-के आज एक वसियत तेयार करो, सर. कब की बात है ये? ये एक साल परे की बात है. उनके अपने वसियत में लिखवा है कि उनके मरने के बाद, उनकी सारी प्रॉपर्टी और बैंक में जो भी पैसा है, वह सब राहूल को मिलेगा. और उनके जो पेंटिंग्स है वो, वो भी तो काफी महेंगे हैं. वो सब की सब चारिटी में जाएं लिए. गरीबों को मिलेगा हो कैसा? इसका मतलब है जब तक रविंदर नहीं मरता, राहूल को कुछ भी नहीं मलता. कैसे मिलेगा सर? मरने के बादी मिलेगा? सर, कही यही तो नहीं होगा? हाँ सर, प्रोपटी हत्याने के चक्कर में राइम से पहले ही रांदी जब उपर पहुचाने का पुरेंदिजाम कर दिया था राहूल नहीं. और वो क्या भी तो रहा था ना, उसका काम आप नहीं चल रहा आजकर. मगर यहां तो रविंद्र की किसमत अच्छी की वो बच गया. वहना आज के लोखुष भी होता है. बेटा प्रोपर्टी के लिए बापका खून भी करता है. सर, एक और बात भी है. क्या बात है? सर, तीन महीने पहले रविंद्र जी को एक और जटका लगा. जटका? कैसा जटका? उनोंने पुरानी वसियत बदल दी और नहीं वसियत बना दी. अच्छा? पुरानी वाली वसियत बदल के नहीं वसियत बनवाई है? जी. और इस नहीं वसियत में क्या लिखा है? वो मुझे नहीं मालूँ अरे? नहीं मालूँ? कमाले, आपने वसियत बने और आप भी को नहीं मालूँ? वो नहीं वाली वसियत उन्होंने किसी और वक्की से बनवाई है निम्हें तुमें इस नी वसियत के वारे में कुछ बताये नि? क्या बताऊं, सर? उनका दो पस ऐसे ही है मैंने का था ना, सर उन्हें जटके लगते हैं, जटके उन्हें परानोई हो गये है परानोई? हर बात पर शक? हाँ सर, उन्हें हालूसिडेशन जाते हैं मतलब वो अजीब अजीब से खयाल आते हुए हाँ सर, पूचिये मत उन्हें लगने लगा है कि मैं उनके खिलाब साधिश कर रहा हूँ अरे मेरी तो छोड़िये, उन्हें अपने बेटे तक पर विश्वास नहीं रहा दी मदसर रवीन जी के दिमाग में कुछ गरबड हो गई है और वो कुछ भी का सकते हैं माई गोड़ वा क्या है यहां पर शेट वाँ किस्की यह यही यहाँ शेट यहाँ पसको इनका बिलेदे रहां साँ हाँ कुम प्रुम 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 कुम माइ गॉड मीना फ्रेडिक्स असे जड़ी से ऑस्पिटल ही चुन जो जो सही देखे सही देखे माइ गॉड माइ गॉड अभी जड़ी चलो कहा पे कहा पे कहा कहा अभी थैंक्य। यह आगे सा राइट ले लो देमलो रोड पे तो रवेंदर की गाड़ी अभी अभी तीन हाथ चेकनाके से गुजरी है अगर यह रवेंदर थीन हाथ चेकनाके पे क्या का रहा है उसका बिटा राउल तो इस तरह पहता है सकष्टे को पेंदर का कानि Τराने पेंदर साथний आंड़ अभी वें वाहते कि अ कीया करने अगर मेंदर आप से ठाचिन और पकडर तो नहींता है मानव का खून अरवणर नहीं किया यह अभी वे लिए पेंटिंग और जन्लोर के सता है वाइसे ही जयते माना हो का मोन चाहिए हालो अहाँ अविजीती भोलो क्या? पंडाल करोड अभी अभी निकला है हाँ हाँ, तांक्यू, तांक्यू बेरी मुच लेजी अब कही आँ आँ जा लागे पंडाल करोड यस कुछ न कुछ तो चक्कर है देया ऐसे तो इदर भाग ने रहा कहीं न कहीं तो इसे पाहुच नहीं होगा पर कहा सर एक मिनिट अज तारीक क्या है? सर, रविंद्र के आठ गैलेरे में उसके पत्ली के फोटो लटकी हुए थी सर हाँ, तो? तो सर, उसमें उनकी मौत की तारिक भी हुए थी सर यही बित महीं कहीं वहीं तो नहीं जा रहा है अपनी बेबी के गर, वहां कोई फंक्चन ओंचन हो रहा है विवेक किसी को पॉन करके देखो उसकी वाई प्रेदी का थी प्रेदी करके भी है अलोशें, हाँ, मैं वेक बोर्णाव सी आइजी से यहाँ, रविन्दरी जी की पत्नी का घर कहा पर है? यहाँ ।ो okay, thanks सर, रविन्दरीजी की पत्नी प्लॉत नम्बँ फॉर्टी थी पेंडर कर रोड पर रहती थी मैं तार्गा दो? ये सर्फ वारी तो चारागो है जो देड़े लोग्टार्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्थ लेत्क पड़ होाँ जोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्थ मैं ऐाट्ग्स थो तो तो एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट याफ्ट्गात् सुन्द लेग्ध यदोक वे थे density he be erei तो य्द्मे बां sono तो चैंद आप को उता हुआ बिकวतर कर दो ला लेखना लेखना मैं ए लारा लेखना लेखना है फ्लिडाना लेखना लेखन ऑया जो कर दो फस्कारा है लेखना है साथ! प्रीद करें. में वार बारी है. कि ओक पराइब करें. प्रीद करें! क्यांत मुण्हें से जिए है? अजिया उए! अजिया? अजिया उए?! अजिया हाँ? पर्षेटों नघ्टीож को? चाकु Damn Ben सिर्षेटों आप आखे मैं हमने शॉंड और शॉंड गो एक विए इन इस थीधान या तकाय जा इसे हश्डर के आऊ अगन आओ जआरविनेंद मको याओ जया? याओ? यह याओ चाकु काषे जा आखें लेहास क्यों माला रहो ग। कि इसने माला रहो ग। सार सर खून रविंदर जी नहीं किया है मारने वाले ने बाय हाथ में चाग मुपकणा था सर बाय हाथ में खूनी खबबू है लेफटी अरे मीरा जी यह आप जाखा रही है आप लोग मैं आप लोगों को फोन करने ही वाली थी आप लोगों का शुक्री आदा करने के लिए कि आप सब लोगों ने मुझे सही टाइम पर हॉस्पिटल पँचा दिया अरे नहीं नहीं इसमें शुक्री आदा करने की क्या बात है वो तो हमारी ड्यूटी थी जल्दी वापस कहें सिरोटी कई भाग तो नहीं आई नहीं आई नहीं नहीं जाने दिया जोट ऐसा हो इनी सकता है रेडी बताओ डॉक्टर ने क्या का था जब तो में से लिखे के गहते सर डॉक्टर ने तो कहा था कि तिन दिन बाद इसे डिस्चार्ज मिलेगा लेकिन यह तो आज ही भाग के चलिया बिड़ा जी आप अब एक लिफ्टी है ना मतलब मतलब यह कि तुम अपने सारा का बाएं हाथ से कर दियो और हमने तो एक दिखाया है बाएं हाथ से लिखते हुए समझी है तुम खून बाएं हाथ से करती हो ना क्या यह आप सब लोग क्या कहरो मैंनी कुछ भी समझ में नहीं मानो का खून किया तुम है बाएं हाथ से और यश्पो जहर बे के मारा क्यों यश्कू महने मारा? आप तुमने मारा...तूमने까? क्योँ? यश्कू क्योँ मारा? वोजू तुम्हारे साथ मिलावा था नँ? जर्विंदर का खून कहून करने बीजापूर तक चला गया.. तुम्हारे केने पे.. अरे वो बिचापुर गया, यह बात मुझे पता तक नहीं है जोट बिलकुल जोट बिचापुर से आते ही तुमने उसका खुन कर दिया हमेशा के लिए मुपंद कर दिया उसका मुझे तुमसे यह उमीद नहीं थी मेरी पत्नी है या मेरी दुश मैं बहुत करीब थी मैंने रविंदर को फसा लिया इंका तिपाग तो वैसे भी ठीट ली था मैंने इनके तिपाग में बर दिया कि इनका बेटा राहुली इनका दुश्मन है दूसरी शादी नहीं करने चाहिए वसियत भी तो बदल दिया आपने इसके कहने पर वसियत कैसी वसियत वही वसियत जिसमें आपने अपनी सारी जायदात अपना सारा पैसा इसके नाम पर कर दिया इसके नाम पर पैने कर दिया रिट पेवकुफ कहा चुपा कर रखिये वह वसियत किसे चुपाई रविंदर जी बज गया अगर वसियत इसके हाथ लग जाती तो यह तुमारा भी खुन कर देती अधानी किस वसियत की बात कर रहे एक शरीफ इनसान को धोका दिया तुमारा दो तो खुन किये पैसो की लालच में तुम्हे तो पासी होगी